हेलो दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हो आप सब। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Naukari Wala में। तो जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज की जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी है यहाँ पे Drdo की तरफ से, defence research and development organisation की तरफ से बम्पर भर्ती का यह ऑफिशियली नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाता है। आज सुबह ही नोटिफिकेशन जारी किया गया है, तो इसीलिए यूट्यूब पे सबसे पहले अपडेट दे रहा हूँ। इसी बात पे वीडियो को लाइक कर देना, हमारा मोटिवेशन बना रहता है जब आप वीडियो को लाइक करते हो। तो यहाँ पे डायरेक्टली बात की जाए कि कौन-कौन सा पोजीशन रहेगा, कौन अप्लाई कर सकता है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, ब्रांचेज कौन-कौन से एलिजिबल है, ट्रेड कौन सा एलिजिबल है, ये सारी चीज़ें मैं आपको वीडियो की शुरुआत में बता देता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पे फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, एक्सपीरियंस यहाँ पे नहीं मांगा। अगर आप फ्रेशर हैं तो आप एलिजिबल है, इसको अप्लाई कर सकते हैं। और यदि आप इंडिया में कहीं से भी बिलोंग करते हैं, बिल्कुल आप एलिजिबल रहेंगे, इसको अप्लाई कर सकते हैं। एक रुपये भी यहाँ पे आपको पे नहीं करना, फ्री का ये आपका फॉर्म रहेगा, डायरेक्टली आपका सिलेक्शन रहेगा, सीबीटी एग्जाम रहेगा। एग्जाम का पैटर्न क्या रहेगा उसके बारे में मैं आपको डिटेल से बताऊंगा, पूरा ध्यानपूर्वक अच्छे से देखिएगा वीडियो को। अब बात की जाए यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में और पोजीशन के बारे में, तो यहाँ पे जो आपको पोजीशन देखने को मिलता है मेरे भाई, वो देखने को मिल जाता है यहाँ पे टेक्नीशियन का। साथ ही साथ यहाँ पे आपको डिप्लोमा ट्रेनिंग का पोजीशन देखने को मिलता है और आपको यहाँ पे इंजीनियर ट्रेनिंग का पोजीशन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे टेक्नीशियन के लिए अगर आपने यहाँ पे कर रखा है आईटीआई तो आप अप्लाई कर सकते हैं। दो साल का दसवीं के बाद आईटीआई कर रखा है, अप्लाई कर पाएंगे। लगभग सारे ट्रेड एलिजिबल है, लगभग यहाँ पे सोलह से ज़्यादा ट्रेड आपको देखने को मिल जाते हैं। और अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तीन साल का, दसवीं के बाद आप एलिजिबल है, इसको अप्लाई कर सकते हैं। लगभग सारी ब्रांचेज एलिजिबल है, लगभग दस से ज़्यादा ब्रांच यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। एंड यहाँ पे बात की जाए इंजीनियर ट्रेनिंग के अंदर, अगर आपने चार साल का बी बी टेक कर रखा है, आप एलिजिबल है, इसको अप्लाई कर सकते हैं। दस से ज़्यादा ब्रांचेज यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है, लगभग सारी ब्रांचेज आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। और मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे वीडियो के अंदर कि इसका एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, कौन-कौन इसको अप्लाई कर सकते हैं, कैसे आपको अप्लाई करना है, वो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को अच्छे से देखिएगा, वीडियो को लाइक नहीं किया है लाइक कर देना। टारगेट जो हम रख रहे हैं वीडियो के लाइक का, वो आपका रहेगा नौ सौ प्लस आपको लाइक करवाने हैं। और अपने दोस्तों के अंदर भी वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि वो सभी लोग इसके लिए अप्लाई कर सके। और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जब भी आप वीडियो देखते हो उसी वीडियो के कमेंट बॉक्स के अंदर आप अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन कमेंट करके बता दीजिए कि आपने एग्जैक्टली कर क्या रखा है और क्या कर रहे हैं। साथ ही साथ अभी आप कौन सी जॉब सर्च कर रहे हैं उसके बारे में बता देना, क्योंकि आपके सभी के कमेंट मैं पढ़ता हूं और मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर भी वही जॉब अपडेट देने की कोशिश करूंगा जो कि आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओगे। और जब तक आप कमेंट करोगे नहीं तब तक मुझे पता नहीं चलेगा, इसीलिए कमेंट कर दीजिएगा। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटी वाला आइकन है उसको दबा दे ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने डायरेक्टली ऑफिशियली नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लिया है, जो कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। आपको दो नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे, हम दोनों को डिस्कस करने वाले हैं। पहला नोटिफिकेशन निकाला गया यहाँ पे डिप्लोमा के लिए, बी बी टेक की वैकेंसी के लिए। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे जिन्होंने I T कर रखा है उनकी वैकेंसी के बारे में।
पहला नोटिफिकेशन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा DRDO की तरफ से, defence research and development organisation की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें जॉब लोकेशन आपका पुणे का रहेगा, महाराष्ट्र का, और एडवर्टाइजमेंट नंबर आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। बेसिकली यहाँ पे अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग का पोजीशन देखने को मिलता है। अब बहुत सारे बच्चों को मालूम नहीं रहता कि अप्रेंटिसशिप क्या होता है, तो मैं आपको बता देता हूँ कि जब भी आप डिप्लोमा कंप्लीट कर लेते हैं, बी बी टेक कंप्लीट कर लेते हैं, या फिर आप अपना सिंपल ग्रेजुएशन जैसे कि B A B com B S C कर लेते हैं, या फिर I T कर लेते हैं, तो उसके बाद आपको एक साल का ट्रेनिंग प्रोग्राम रहता है। और इस एक साल के अंदर आपको बताया जाता है कि इंडस्ट्री के अंदर कैसे काम करना है, इंडस्ट्री कैसे रन करती है। साथ ही साथ आपको यहाँ पे पर मंथ का स्टाइपेंड भी देखने को मिलता है, जो कि कंपनी टू कंपनी वेरी करता है। कोई कंपनी यहाँ पे पंद्रह हज़ार रुपये पे करती है, कोई कंपनी यहाँ पे सत्ताईस हज़ार रुपये पे करती है, कोई कंपनी यहाँ पे तीस हज़ार रुपये पे करती है। ये totally company to company depend करता है, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे जैसे ही आपको एक साल खत्म हो जाएगा, आपको यहाँ पे एक सर्टिफिकेट मिल जाएगा, जिसको आप किसी भी प्राइवेट कंपनी में एज ए एक्सपीरियंस काउंट करवा सकते हैं। और अगर इन फ्यूचर किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के अंदर वैकेंसी निकलती है तो उसको भी आप यहाँ पे एज ए एक्सपीरियंस काउंट करवा सकते हैं। डिपेंड करेगा नोटिफिकेशन में क्या मेंशन किया गया है, तो आपके लिए फ़ायदा ही देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपका कोई लॉस नहीं होने वाला। अप्लाई जरूर कर देना, एक रुपया आपको पे नहीं करना, फ्री का ये फॉर्म आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ बात की जाए इंपॉर्टेंट डेट के बारे में, तो यहाँ पे 20 मई से लेके 30 मई के बीच के अंदर आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा, अलग से अप्लाई वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना दूंगा। साथ ही साथ यहाँ पे पहली वैकेंसी देखने को मिलेगी बी बी टेक वालों के लिए। कंप्यूटर साइंस में कर रखा है बी बी टेक, इसको अप्लाई कर सकते हैं, आठ वैकेंसी है। एरो इंजीनियरिंग में कर रखा है छः वैकेंसी है। इलेक्ट्रिकल में कर रखा है पाँच वैकेंसी है। मैकेनिकल वालों के लिए यहाँ पे बीस वैकेंसी देखने को मिलेगा। और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में कर रखा है पाँच वैकेंसी है। मेटलर्जी के अंदर तीन वैकेंसी है। प्रोडक्शन के अंदर एक वैकेंसी है। साथ ही साथ बात की जाए यहाँ पे अगर आपने इंस्ट्रूमेंटेशन में कर रखा है दो वैकेंसी है, टोटल पचास वैकेंसी यहाँ पे बी बी टेक वालों के लिए निकाली गई है। और जो आपका स्टाइपेंड रहेगा वो आपका रहेगा बारह हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से स्टाइपेंड देखने को मिल जाते हैं। ये आपका जॉब लोकेशन रहेगा, ट्रेनिंग आपको यहाँ पे पुणे के अंदर देखने को मिल जाती है। और अगर आपने यहाँ पे डिप्लोमा कर रखा है तो आप लोगों के लिए देख पा रहे हैं यहाँ पे कंप्यूटर साइंस में कर रखा है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग में कर रखा है, अप्लाई कर सकते हैं। एरो इंजीनियरिंग में कर रखा है, अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल एलिजिबल है, मैकेनिकल एलिजिबल है, वही सारी ब्रांचेज है। Electronics and telecommunication, metallurgy, instrumentation, या फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्वेंटी फाइव वैकेंसी देखने को मिलेगा। यहाँ पे ग्यारह हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से स्टाइपेंड देखने को मिल जाता है। पुणे का आपका जॉब लोकेशन रहेगा, वहाँ पे जाके आपको काम करना पड़ेगा और आपकी ट्रेनिंग भी वहीं होने वाली है। एंड यहाँ पे परसेंटेज क्राइटेरिया फिक्स किया गया है, तो इसको ध्यानपूर्वक देखिएगा। अगर आपने डिप्लोमा किया है, बी बी टेक किया है, तो आपके साठ परसेंट होने चाहिए। तो इस चीज़ का ध्यान रखना कि अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो आपके सिक्सटी परसेंट होने चाहिए। और अगर आप यहाँ पे सी जी पी ए में काउंट करना चाहते हैं तो six point three C G P A आपका होना ज़रूरी है। अगर आपका जो मार्कशीट है वो सी जी पी ए के अंदर है तो आपका six point three C G P A होना चाहिए। साथ ही साथ अगर आप यहाँ पे कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जैसे कि अगर आप यहाँ पे S C S T candidate हैं, पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हैं, तो five point three C जीपीए होना चाहिए या फिर आपके 50% होने चाहिए, ठीक है। अब बात की जाए यहाँ पे रिजर्वेशन कोटा आपका फिक्स किया गया है और आपको यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी देखने को मिल जाता है, जिसमें ओबीसी कैंडिडेट को 3 साल का और एससी एसटी कैंडिडेट को यहाँ पे 5 साल तक का एज रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा। ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग आपका 1 साल का रहेगा। अगर आपने पहले कभी अप्रेंटिसशिप कर रखा है अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि आप एक बार ही अप्रेंटिसशिप कर पाएंगे। सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा आपका रिटन एग्जाम रहेगा, जो कि आपका फर्स्ट वीक ऑफ जून को होने वाला है, आपको जाना पड़ेगा। ये आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन भरेंगे, उसके बाद आपका शॉर्ट लिस्टेड होगा, उसके बाद आपका यहाँ पे बुलाया जाएगा रिटन एग्जाम के लिए, जो आपका ऑफलाइन सेंटर पे होने वाला है, जिसका पैटर्न रहेगा यहाँ पे जनरल रीजनिंग रहेगा, इंग्लिश आएगा, मैथ, मैथ्स आएगा और आपका सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे, जो भी आपकी ब्रांच है उससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। बायलैंग्वेज रहेगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको देखने को मिल जाता है। अप्लाई कैसे करना है यहाँ पे पूरा प्रोसेस बता रखा है अप्लाई का, तो आप इसको अच्छे से पढ़ के भी अप्लाई कर सकते हैं, ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। MHRD next portal पे जाना है, उसके थ्रू ही आपको अप्लाई करना पड़ेगा। फिर भी आपको कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप कमेंट में बता सकते हैं कि आपको अप्लाई वीडियो चाहिए कि नहीं चाहिए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इंपॉर्टेंट डेट के बारे में बात की जाए, ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगा 20 तारीख को, लास्ट डे जो रहेगा वो आपका 30 मई रहेगा, तो उससे पहले पहले आपको अप्लाई कर देना है। और यहाँ पे अगर आपको कोई डाउट रहता है तो यहाँ पे इनके नंबर दे रखे हैं और मेल आईडी प्रोवाइड करवा दी गई है, तो यहाँ पे आप कॉल भी कर सकते हैं और इनको ईमेल भी कर सकते हैं। तो बात करते हैं यहाँ पे आईटीआई की वैकेंसी के बारे में, जिस नोटिफिकेशन का लिंक भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, या फिर आप टेलीग्राम पे चेकआउट कर सकते हैं। तो जैसे आप उसको डाउनलोड करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा टैब ओपन हो जाएगा जो कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो आपके सामने कुछ ऐसा नोटिफिकेशन डाउनलोड होकर आ जाएगा जो कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। सेम नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा, DRDO की तरफ से जारी किया गया है, defence research and development organisation की तरफ से। क्वालिफिकेशन यहाँ पे आईटीआई मांगा है, मतलब कि अगर आपने आईटीआई कर रखा है इसको अप्लाई कर सकते हैं। एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पे उन्होंने जारी कर दिया है जो कि आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा। इंपॉर्टेंट डेट के बारे में बात की जाए तो 20 मई से लेके 30 मई के बीच के अंदर आप कभी भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। समय आपको कम मिला है, 10 दिन का समय मिला है अप्लाई करने का, एक रुपया भी आपको यहाँ पे पे नहीं करना। तो अगर आपने आईटीआई कर रखा है इसको अप्लाई कर सकते हैं। 13 ट्रेड लगभग यहाँ पे एलिजिबल है और आपका फुल टाइम यहाँ पे कोर्स होना चाहिए, मतलब कि अगर आपने डिस्टेंस से कर रखा है एलिजिबल नहीं रहेंगे। जनरल कैंडिडेट हैं या फिर ओबीसी कैंडिडेट हैं या फिर ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं तो आपके 60% क्राइटेरिया होना चाहिए। वही अगर आप एससी एसटी कैंडिडेट हैं, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो आपके 50% है तो भी यहाँ पे चलेगा। साथ ही साथ यहाँ पे बात की जाए कि कौन-कौन से ट्रेड एलिजिबल है उसके बारे में, तो यहाँ पे डेस्कटॉप पब्लिशिंग ऑपरेटर का वैकेंसी है जिसमें एक वैकेंसी निकाला गया है। इलेक्ट्रीशियन ट्रेड एलिजिबल है, फिटर एलिजिबल है, मैकेनिस्ट एलिजिबल है, साथ ही साथ यहाँ पे मैकेनिक मशीन टूल एलिजिबल है, साथ ही साथ यहाँ पे मैकेनिक मोटर व्हीकल एलिजिबल है, computer operator and programming assistant eligible है कोपा का, फोटोग्राफर ट्रेड एलिजिबल है, टर्नर एलिजिबल है, वेल्डर एलिजिबल है, इलेक्ट्रोप्लेटर एलिजिबल है, कारपेंटर एलिजिबल है। और साथ ही साथ यहाँ पे मैकेनिस्ट एलिजिबल है ग्राइंडर के अंदर। टोटल वैकेंसी यहाँ पे 25 निकाली गई है। दस हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से आपको स्टाइपेंड देखने को मिल जाता है। यहाँ पे जॉब लोकेशन या फिर ट्रेनिंग लोकेशन आपका रहेगा पुणे का, जो कि यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर दिया है। एज लिमिट आपका सेम रहेगा अठारह से सत्ताईस साल, जो कि काउंट किया जाएगा 20 मई 2023 तक। और आपको एज रिलैक्सेशन देखने को मिल जाता है ओबीसी कैंडिडेट को तीन साल का। वहीं अगर आप एस सी कैंडिडेट हैं तो आपको पाँच साल तक का एज रिलैक्सेशन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसको ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग आपका बारह महीने का रहेगा और अगर आपने पहले कभी अप्रेंटिसशिप कर रखा है अप्लाई नहीं कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस जो आपका रहेगा डायरेक्टली यहाँ पे आपका ऑफलाइन एग्जामिनेशन रहेगा, जिसमें आपका रीजनिंग आएगा, इंग्लिश आएगा, मैथ्स आएगा, सब्जेक्ट नॉलेज आएगा, जैसे कि आपका जो भी ट्रेड है उसके सवाल आपसे पूछे जाएंगे। लगभग ये सवाल जो रहेंगे आपके 25-25 क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाते हैं। एंड यहाँ पे बात की जाए कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में कि इसका जो इंपॉर्टेंट डेट है तीस मई तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, जो इसका इंपॉर्टेंट डेट रहेगा। और यहाँ पे इन्होंने डेट वापस से मेंशन कर रखी है, इसको आप अच्छे से देख सकते हैं। अप्लाई का लास्ट डेट रहेगा तीस मई का। और अगर आप में से किसी को भी कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, कुछ पूछना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इन्होंने अपना ईमेल आईडी दे रखा है, अपने मोबाइल नंबर दे रखे हैं, इन पे कॉल कर सकते हैं, इनको ईमेल कर सकते हैं, अपनी क्वेरी पूछ सकते हैं। तो मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है। एंड कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना कि आप कौन सी जॉब सर्च कर रहे हैं, ताकि नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपको वही जॉब प्रोवाइड करवाने की कोशिश करेंगे। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।